शेख साहब आपको अदाकारी के साथ साथ रोमांस का बादशाह भी कहा जाता है। दिल पे हाथ रख के बताएं आज तक कितना रोमांस किया है?
बहुत किया और सच कह रहा हूँ।
खुश हो जाओ तुम।
जवाब दे दिया।
जी।
शेख साहिब film industry में असलम परवेज़ साहिब को प्रिंस कहते थे। उनके बाद आपकी खुश लिबासी का बहुत चर्चा होता है। जब आपके पास पैसे कम होते थे तब भी महंगे कपड़े पहनते थे या आह भर के रह जाते थे?
हम्म।
भाई आ, बिल्कुल आ, मुझे आ, अच्छे कपड़े पहनने का बहुत शौक़ शुरू से है और जो मैं करता हूँ उन्होंने लोगों ने उसको कॉपी करना शुरू किया, बहुत लोगों ने।
हम्म। हम्म
और मैंने जो पाकिस्तान दुनिया के बेहतरीन ब्रांड है वो मैंने पहने हैं, दुनिया के बेहतरीन होटल्स में ठहरा हूँ, मगर अब जाके मैंने अपने आप को कंट्रोल कर लिया।
हम्म। अच्छा इसकी वजह?
कफ़ायत शारी। उसकी वजह I think luxury जो है वो मोहब्बत में है। महंगी घड़ी मेरे महंगे कपड़ों में नहीं है। लग्जरी है अपने प्यारों से, अपने ख़ानदान के लोगों से प्यार करना, अपने पोता पोतियों से you know खेलना कूदना, दोस्त अच्छे यार रखना, उनके साथ हंसना।
वाह।
मैं समझता हूँ कि अब लग्जरी उसमें है जो मैं बहुत, और ये एक्चुअली जो मैं कह रहा हूँ ये कोट कर रहा हूँ एक्चुअली, ये क्लिंट ईस्टवुड ने कहा, ये क्लिंट ईस्टवुड का कहना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अब मैं उस पर आ गया हूँ कि यार मुझे इतना पैसा ऐसा नहीं खर्चता।
हम्म।
अब मैं आ, मैंने बहुत पैसा सेव कर लिया, पहले मैंने नहीं करता था।
हम्म। ये जो ये जो बदलाव आया आपके रवैये में ज़िंदगी गुजारने के हवाले से, जो भी आपका पहले था और अब आप समझते हैं, इसकी कोई ख़ास वजह थी, ख़ास कोई मौका था, या ये एवोल्यूशनरी प्रोसेस था?
नहीं, I think कि ये बदलाव में भी बाज़ दफ़ा लोगों का हाथ होता है।
ठीक है।
ठीक है, आ, इसमें वाकई किसी का हाथ है।
हम्म।
किसी को ट्रैक पे लाने के लिए एक झटका देना पड़ता है ना, तो वो उस बंदे ने मुझे झटका दिया।
हम्म। हम्म। अच्छा अच्छा, चूँकि ये बहुत पॉजिटिव बात है इसलिए अगर आप नाम लेना चाहें अच्छा, ये भी वो हैं जो ठीक नहीं है उसके लिए।
हाँ, वो उसके लिए ठीक नहीं है। अब नहीं, ठीक तो सब है, हमारा माशरा ठीक नहीं है, उसको गलत ला रहा।
नहीं, मेरा मैं ये समझ रहा था, मैंने कहा शायद ये हाँ अच्छा,
नहीं नहीं नहीं, वो जिनको कह रहा हूँ वो खुद ही सुन लेंगे।
ये भी वही हैं।
हाँ
शेख साहब को ज़िंदगी में ऐसा है आपकी जिसका आप नाम ले सकें?
हाँ, वसीशा।
वाह।
बेहतरीन।
क्या कहने। नाज़रीन, stay with us, stay with us, कहीं नहीं जाइएगा। हमारे साथ मौजूद हैं जिंदा दिल, खूबसूरत, मेहनती, दरवेश सिफत, one and only Javed Sheikh साहब। आप देख रहे हैं ज़बरदस्त। Welcome back, welcome back नाज़रीन, ज़बरदस्त में एक बार फिर खुश आमदीद। जावेद भाई, हमारा सेगमेंट है जिसका नाम है कथारसिस। एनी रिग्रेट?
रिग्रेट बस ये है कि मैंने अपने लाइफस्टाइल पे पैसा बहुत खर्च किया, जो बस जो जिसको कम करना चाहिए था, जो अब मैं शुरू हो गया हूँ, that's all, बस।
ठीक है, वो अभी आपने जिक्र भी किया कि वो हम्म, ठीक है। सबसे गमगीन लम्हा javed sheikh साहब की ज़िंदगी का?
नहीं, हम मैं मैं तो देखें, मैं तो आपको कहता हूँ कि मैं पास्ट में रहता नहीं हूँ। मुझे मेरे आंसू जो है ना बहुत स्पेशल जगह पे आते हैं। अब आप मैं आपको रिसेंटली वाक़या बताऊँ। मैं आयशा मस्जिद कराची मेरे घर के सामने है, मैं नमाज मस्जिद में पढ़ता हूँ।
जी, माशाअल्लाह,
ये भी एक बहुत बड़ा चेंज है देखो। और आयशा मस्जिद स्पेशली इस वजह से कि वहाँ के जो मौलवी साहब हैं उनकी जो किरत है मैं आपको बता नहीं सकता।
सुभान अल्लाह।
अभी दो दिन पहले, तीन दिन पहले मैं ईशा की नमाज़ के लिए गया, किरत उन्होंने शुरू किया और मेरे आंसू टप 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 टप, रोता रहा हूँ पूरी नमाज में।
हम्म हम्म
और नमाज ख़त्म हुई है, मैं वो मुझे जानते भी हैं, हालांकि मास्क पहन के जाता हूँ, ऐसा नहीं है बगैर मास्क के मैं मस्जिद में जाता ही नहीं हूँ, ताकि लोगों का उनकी नमाज ना डिस्टर्ब हो।
जी,
तो मैं उनके पास गया, उनके पास पाँव में बैठा, मैंने कहा यार अल्लाह ताला ने आपकी आवाज़ में क्या जादू दिया हुआ है, मेरे आंसू नहीं रुके नमाज के अंदर।
पहचानने की वजह से बाज़ औक़ात को। अच्छा जावेद भाई, चूँकि हमने इस पर बात की थी तो आपकी इजाज़त से मैं ये बात करना चाह रहा हूँ, और इसलिए कि लोग उस तजुर्बे से सीख सकें। जैसे एक मर्तबा आपके रिश्ते में गैप आ गया तो लाज़िम बात है कि बच्चे भी एक गैप आ जाता है।
बिल्कुल डिस्टर्ब हुआ।
कितना ज़िंदगी बच्चों की डिस्टर्ब होती है और कितना आप नज़र में बच्चों के प्यार में, मोहब्बत में बदलाव आता है, और बाप या मर्द जो है जब उन बदली हुई नज़रों को देखता है क्या महसूस करता है, फिर उसे रिपेयर करने के लिए आपने क्या कुछ किया?
जब ये कोई रिश्ता टूटता है तो इफ़ेक्ट तो बच्चों पे आता है, पहली बात तो ये।
हम्म,
और यस ये ऐसा हुआ क्या ऐसा
क्योंकि बाज़ औक़ात रिबेलियस हो जाते हैं बच्चे, बाज़ औक़ात रिएक्ट।
नहीं, हम मैंने उनको वहाँ पहुँचने नहीं दिया। अच्छा। इस वजह से कि मैं अपने बच्चों से मिलता रहा, उनकी तालीम, उनका ख़र्चा, उनका सारा कुछ करता रहा।
हम्म
वो सारा कुछ था। बीच में कहीं डेफिनेटली जो आ, कुछ बच्चे अपनी माँ से ज़्यादा अटैच्ड होते हैं और वो समझते हैं कि ये राइट है वो रॉन्ग थे।
ठीक।
ठीक है? ओके फाइन यहाँ पर भी कोई डेफिनेशन नहीं आनी चाहिए। तो वो जो वो वो ऐसा हुआ मगर उनको आ, फिर मैंने वो सारा कुछ देने की कोशिश भी की और वो किया भी उनकी शादियाँ की उनको पढ़ाया उनको बाहर भेजा शहजाद न्यूयॉर्क गया मोहम्मद लंदन गई मेरा मतलब है। और ये सारे बच्चे जो है हमारे जो बहनों के भाइयों के बच्चे थे सब एक साथ पले बड़े।
कभी उनमें से किसी ने गिला किया हो आपसे?
डायरेक्ट तो नहीं मुझे कर सकते मगर शायद कहीं इधर उधर कुछ बोल देते हैं।
आपसे कभी नहीं।
हाँ तो I don't तब भी मुझे आ, कुछ ऐसा मैं उसका भी बुरा नहीं मानता। कोई बच्चे स्टिल बच्चे हैं भाई कोई बात नहीं।
अगर कभी सुनने को मिला आपको।
कोर्स यस
और आप खुद अब जैसे बहुत सारी चीज़ों में आप समझते हैं कि आपके रवैये में पिछले आठ दस साल में ज़िंदगी तर्ज ज़िंदगी में आपके एक बदलाव आया।
जी जी।
उस हवाले से कभी आपने महसूस किया कि जब आप बावजूद दूर रहे किसी भी वजह से बहुत ज़्यादा यानी कि वक्त नहीं दे पाए जो आपकी इमीडिएट फैमिली थी तो उस वक्त को आपने भी कभी अब सोचा कि यार मैंने भी मिस किया उस वक्त को? मुझे ख़ास तरह रोज़ाना की बुनियाद पे बच्चे बड़े होते हैं।
नहीं नहीं मैं मैं देखे मैं आ, मैं मे, मेरे नज़दीक तो ये होना ही नहीं चाहिए था।
हम्म।
ये होना ही नहीं चाहिए था। मैं तो इस टाइप का बंदा ही नहीं हूँ कि भाई जान के आ, अपना घर को तोड़ के मैं कहीं और करूँ। मेरी जो दूसरी शादी थी वो तीन साल थी। तो वो तीन साल कम से कम मैं उनको वो नहीं दे सका ना टाइम नहीं दे सका। मगर उसके बाद तो बहुत ज़्यादा टाइम दिया।
आप आप अवेलेबल थे ठीक है।
जो मैंने जहाँ वो डैमेज हुए थे रिपेयर मैंने किया।
हम्म।
मगर वो कितने रिपेयर हुए?
ठीक है। उम्र के इस हिस्से में इतने उतार चढ़ाव इतने तजुर्बात करने के बाद अब आप क्या समझते हैं कि वजूहात तो अगर देखिए इनएविटेबल हो जाए तो आप जानते हैं कि दीन में भी इसकी इजाज़त है मगर आप क्या समझते हैं कि शादी एक ही करनी चाहिए?
नहीं हमारे यहाँ तो चार हैं।
आपने कितने की वैसे?
मुसलमानों में चार है कि नहीं है?
हाँ।
हैं जी हैं।
हैं?
आपने कितनी की?
नहीं मैंने तो नहीं मैं कह रहा हूँ चार शादियाँ एक साथ लोग चार चार बीवियाँ रखते हैं।
आपकी अपनी क्या राय?
मेरी तो दो शादियाँ हुई है ना बस।
ठीक है।
हाँ मेरी तो दो ही शादी है।
नो नो मैं कह रहा हूँ कि आपको वैसे आप समझते क्या हैं आप?
क्या नहीं, मेरी एक ही शादी होनी चाहिए।
एक ही होनी चाहिए।
हाँ, of course yes, या ऑफ कोर्स।
वो तो टूट गई या हो गया तो कोई
वो वो तो, वो तो जो नहीं, ये तो माशरे में हमारे यहाँ पर है ना कि यार वो नहीं हो सका, डिवोर्स हो गया, बहुत सी वजूहात होती है।
हम्म तो अगर डिवोर्स के बाद एक अलग मामला है, मगर अगर रिश्ता ठीक चल रहा है तो आप समझते हैं बिला वजह दूसरी शादी नहीं करनी चाहिए।
अगर सब कुछ ठीक है, हाँ ऑफ कोर्स यस, क्यों भाई, क्यों करनी चाहिए?
ठीक चल रहा। हम्म हम्म।